नमस्कार साथियों, मेरा नाम है आर के सिंह और आप देख रहे हैं संस्कृति आईएएस यूट्यूब चैनल। आपको पहले से ही सूचना मिल चुकी है कि जो आपका UPSC प्रारंभिक परीक्षा थी, जो पहले से कह सकते हैं कि 26 मई को प्रस्तावित थी, वो डेट अब एक्सटेंड हो चुका है। ये परीक्षा क्या है कि लगभग 20 दिन बाद फिर प्रस्तावित हो चुकी है, यानी कि कह सकते हैं कि 16 जून को अब ये निर्धारित की गई है। तो इसके आधार पर क्या है कि जो लोग तैयारी कर रहे थे इस परीक्षा के, उनके लिए क्या है कि अब अतिरिक्त समय मिल गया है। और ये जो समय मिला है इसको अगर हम जोड़ते हुए देखें तो जो परीक्षा होने वाली है तो अब से लगभग तीन महीने का समय जो भी अभ्यर्थी हैं, एस्पिरेंट्स हैं, उनको मिलने वाला है। और प्रारंभिक परीक्षा की तैयारी के लिए तीन महीना माना जाता है कि एक पर्याप्त समय होता है, लेकिन ये तब पर्याप्त होता है जब क्या हो कि आप पहले से अपने कह सकते हैं कि जो सामान्य अध्ययन के अलग-अलग खंड हैं उन पर एक नज़र डाल चुके हों, अपनी तैयारी को कर चुके हों। हाँ, इसके बाद क्या होगा कि अब जो समय बचा हुआ है इसमें आप अपने पाठ्यक्रम को अच्छे से देखें। देखने का मतलब क्या है, इसका तात्पर्य क्या है कि आपको ये पता हो कि जो भी आप पढ़ रहे हैं उसके कौन से खंड हैं जो महत्वपूर्ण हैं, उसके कौन से टॉपिक महत्वपूर्ण हैं, उसके कौन से सब टॉपिक्स जो होते हैं वो आपके परीक्षा के दृष्टिकोण से अत्यंत महत्वपूर्ण हैं। यानी जहां से प्रश्न लगातार पूछे जा रहे हैं या जहां से प्रश्न पूछे जाने की संभावना बनी हुई है, तो ये जब आप पहले से उसको क्या करेंगे, आइडेंटिफाई कर लेंगे, तो आप क्या होगा कि आपकी तैयारी टू द पॉइंट हो जाएगी। और अब आप उन्हीं टॉपिक्स को पढ़ेंगे जो आने वाले होंगे या जिनकी आने की संभावना है। तो इससे क्या होगा कि कम समय में आप अपनी तैयारी को और डेप्थ दे सकेंगे, जिससे क्या है कि परीक्षा में आप कंफ्यूज नहीं होंगे। और इसी को ध्यान में रखते हुए मैं जीएस पेपर वन यानी जो सामान्य अध्ययन का पेपर फर्स्ट होता है उसमें भूगोल और पर्यावरण पारिस्थितिकी खंड के जो अत्यंत महत्वपूर्ण टॉपिक्स हैं, जो सब टॉपिक्स हैं जो आपके लिए महत्वपूर्ण हो सकते हैं, जिनको यदि आप अब एक बार अच्छे से रिवाइज कर लेते हैं तो ये निश्चित मानिए कि आप अपने परीक्षा में पहले की अपेक्षा और बेहतर कर सकते हैं और आप अपने रिजल्ट में कह सकते हैं कि सर्टेन हो सकते हैं कि आपका जो रिजल्ट होगा वो पॉजिटिव होगा। लेकिन इसके लिए क्या है कि पहले आपको इन टॉपिक्स को देखना होगा, समझना होगा और उसको मेंशन करना होगा कि हम इसमें क्या पढ़ें, क्या ना पढ़ें, क्या छोड़ें और किस लेवल पे पढ़ें। और ये भी ध्यान देना होगा कि इसका जो संबंध है क्या करेंट अफेयर से है, यानी समसामयिकी जो खंड है, क्योंकि अब जो UPSC प्रश्न पूछता है ये भी ध्यान रखता है कि जहां से हम स्टैटिक पोर्शन पूछ रहे हैं उसका अगर कहीं से भी करंट से संबंध है तो उससे जोड़कर ये प्रश्न UPSC पूछता है। तो ये भी आपको ध्यान रखना है कि आखिर करंट के दृष्टिकोण से कौन से टॉपिक महत्वपूर्ण है, तो इनको भी ध्यान रखना। हाँ, इसमें हम एक स्ट्रेटजी अपनाएंगे, चूंकि क्या है कि जो भूगोल खंड है ये इसका सिलेबस काफ़ी बड़ा है, इसका डायमेंशन अधिक है, लेकिन हम इसमें से वही टॉपिक्स को चूज करेंगे जिनकी संभावना या प्रोबेबिलिटी जो है एग्जाम में आने की सबसे अधिक है। उसमें भी जो स्ट्रेटजी होगी, हम इस पूरे पाठ्यक्रम को दो खंडों में तोड़कर चलेंगे। पहले आज के एपिसोड में जो भूगोल है उसमें भी जो भौतिक भूगोल है, सामाजिक एवं आर्थिक भूगोल है, इसके प्रश्नों की चर्चा या कह सकते हैं कि जो महत्वपूर्ण टॉपिक्स हैं उनकी चर्चा हम करेंगे। और दूसरे एपिसोड में जो पर्यावरण पारिस्थितिकी है, यानी जो इन्वायरमेंट इकोलॉजी है और उससे जुड़े हुए जो करंट हैं जो लगभग एक वर्ष में आए हुए होंगे, जो टॉपिक्स आपके लिए महत्वपूर्ण होंगे वो दूसरे एपिसोड में उनकी चर्चा हम करेंगे। तो आज के एपिसोड में हम सिर्फ क्या करेंगे कि भौतिक भूगोल के जो महत्वपूर्ण टॉपिक्स होंगे, यानी कि भौतिक भूगोल फिजिकल Geography, जिसमें भू आकृति विज्ञान, जियोमॉर्फोलॉजी, क्लाइमेटोलॉजी और ओशनोग्राफी, यानी कि भू आकृति, जलवायु विज्ञान और समुद्र विज्ञान के जो महत्वपूर्ण टॉपिक्स होंगे उनकी चर्चा करेंगे। और इसी के साथ जो सामाजिक एवं आर्थिक भूगोल है, सोशल एंड इकोनॉमिक Geography है, वो उसके प्रश्न कहाँ कहाँ से पूछे जा सकते हैं उनकी चर्चा करेंगे। और उसको भी क्या है कि कंसाइज वे में चलेंगे कि ताकि आपको बस ये पता चल जाए कि यहाँ यहाँ से हमको फिर से जो हमें एक अपॉर्चुनिटी मिली है कि 20 दिन का अतिरिक्त समय UPSC ने चुनाव को ध्यान में रखते हुए एग्जाम को एक्सटेंड किया है, तो इस समय को हम कैसे फिर से क्या करें, भुना सकें। तो इसी को ध्यान में रखते हुए हम देखते हैं। सबसे पहले क्या है कि जो फिजिकल Geography है, जिसमें हमने बताया कि तीन टॉपिक्स आपके हैं या तीन खंड है, जिसमें पहला जो होगा वो जियोमॉर्फोलॉजी का होगा। इसका मतलब क्या है कि आपका यहाँ तक क्या है कि ये आपका भू आकृति विज्ञान के टॉपिक्स हैं। इसके बाद जब आगे बढ़ेंगे तो इसमें क्या है कि आपको जलवायु विज्ञान के टॉपिक मिलेंगे। और सबसे अंत में क्या है कि इसमें आपको जो ओशनोग्राफी है उसके टॉपिक्स मिलेंगे। तो अब एक एक करके देख लेते हैं। तो देखिए, अगर हम भू आकृति विज्ञान के जो टॉपिक्स हैं जो आपके परीक्षा के लिए अत्यंत महत्वपूर्ण है, इसमें यह भी हम देख लेंगे कि इन टॉपिक से पिछले वर्षों में कितने प्रश्न पूछे गए हैं। तो दोनों चीजें हम देखेंगे। जैसे देखें तो महासागरी नितल उच्चावच यानी जो ओशियन बॉटम रिलीफ है, इससे क्या है कि अभी तक दो प्रश्न पूछे गए हैं।
तो देखिए, एक ही टॉपिक से दो प्रश्न पूछा जाना कोई सामान्य बात नहीं है, तो ये भी क्या है कि आपके लिए महत्वपूर्ण है। इसके सब टॉपिक्स की चर्चा और जो इससे जुड़े हुए तथ्य हैं उनकी चर्चा हम फिर से डिटेल में करेंगे। पहले क्या है कि एक समरी के रूप में इनके विवरण ले लेते हैं। दूसरा टॉपिक है पृथ्वी की आंतरिक संरचना। ये भी क्या है कि अक्सर यहाँ से प्रश्न पूछे जाते हैं। इस टॉपिक से भी दो प्रश्न पूछे गए हैं। और फिर जो भू संचलन है, जिसके अंतर्गत अंतर्जनित और बहिर्जनित भू संचलन रखा जाता है, यानी जो इंडोजेनेटिक मूवमेंट है और एक्सोजेनेटिक मूवमेंट है, इससे भी प्रश्न पूछे जाते हैं। ये अलग बात है कि इसमें डायरेक्ट प्रश्न पिछले वर्षों में नहीं पूछे गए, लेकिन इस टॉपिक से प्रश्न पूछे जाने की संभावना अब के वर्षों में प्रबल है। तो इस कारण से इस टॉपिक को भी छोड़कर हम आगे नहीं बढ़ सकते। अगला जो टॉपिक है वो है रॉक्स, यानी चट्टाने। देखिए, ये क्या है कि इससे अभी तक कम प्रश्न पूछे गए हैं, लेकिन विगत वर्षों को ध्यान में रखते हुए देखें तो अब इस टॉपिक से प्रश्न पूछे जाने की संभावना बन चुकी है और ये आपके लिए काफी अप्लाइड कह सकते हैं कि एक टॉपिक है, तो इससे भी प्रश्न पूछे जा सकते हैं। और ये जो दो सिद्धांत हैं, यानी जो प्लेट विवर्तनिकी सिद्धांत है और दूसरा जो महाद्वीपीय विस्थापन सिद्धांत है, ये दो सिद्धांत हैं जो आपके भूगोल में या कह सकते हैं कि भूगोल खंड के अंतर्गत महत्वपूर्ण टॉपिक्स हैं। क्योंकि क्या है कि इनका एप्लीकेशन अलग-अलग खंडों में देखने को मिलता है। जैसे अगर हम बात करें तो भूकंप, ज्वालामुखी, पर्वत रचना और बहुत सारे जो साक्ष्य हैं उनसे जुड़े हुए प्रश्न यहाँ से बन सकते हैं। तो इस दृष्टिकोण से ये दो दोनों सिद्धांत हैं जो थ्योरीज हैं, ये आपके लिए महत्वपूर्ण है। इसी के साथ जब हम जलवायु विज्ञान में आते हैं, दूसरा जो इसका खंड है वो है जलवायु विज्ञान, क्लाइमेटोलॉजी। इसमें देखेंगे अगर हम तो जैसे पहला टॉपिक हम ले रहे हैं उष्मा बजट, इससे अभी तक प्रश्न नहीं पूछे गए, लेकिन इससे अप्लाइड प्रश्न बन सकते हैं कि आखिर आने वाले समय में, जैसे अगर हम देखें तो जो ग्लोबल वार्मिंग है उसका कहीं ना कहीं इससे संबंध जोड़कर आपके प्रश्न बनाए जा सकते हैं कि आने वाले समय में अगर हम बात करें तो पार्थिव विकिरण से जुड़े हुए प्रश्न इससे बन सकते हैं। तो ये भी क्या है कि सामान्य तौर पे ये आपको जानना है, इसके कौन-कौन से महत्वपूर्ण सब टॉपिक्स हो सकते हैं उनकी चर्चा हम फिर से करेंगे। इसी में क्या है कि टेम्परेचर एक टॉपिक है, यहाँ से क्या है कि तीन प्रश्न पूछे गए हैं। तो आप समझ सकते हैं कि अभी तक लगातार अल्टरनेट वर्षों में क्या है कि इस टॉपिक से प्रश्न पूछे जा रहे हैं। तो ये क्या है कि आपके लिए महत्वपूर्ण है, ये आप जरूर रिवाइज करिए। फिर क्या है कि वायुमंडलीय आर्द्रता, ये भी क्या है कि एक अप्लाइड टॉपिक्स है।
यहां से भी प्रश्न बनने की संभावना है, क्योंकि व्यवहारिक जो भी टॉपिक्स होंगे वहां से UPSC प्रश्न पूछती ही पूछती है। तो जो भी अप्लाइड टॉपिक्स होंगे उनको तो आप छोड़ के जाइए ही मत, उनको अच्छे से पढ़िए और कहाँ इनके एप्लीकेशन है उसको जरूर ध्यान में रखिए। इसी के साथ क्या है कि वायुमंडलीय दाब, वायु दाब कटिबंध और भूमंडलीय पवनें, ये देखिए क्या है कि ऐसा टॉपिक है जलवायु विज्ञान में जहां से कहीं ना कहीं घुमाकर एक प्रश्न आपसे पूछेगा ही पूछेगा। तो ये मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक है और इसके बहुत सारे एप्लीकेशन दूसरे टॉपिक्स में देखने को मिलते हैं। तो अगर इस टॉपिक को आप तैयार करेंगे तो अन्य टॉपिक्स के प्रश्न भी आप आसानी से हल कर सकते हैं। इसी के साथ जो प्रेसिपिटेशन है यानी जो वर्षण है, इससे भी प्रश्न पूछे जाते हैं क्योंकि ये भी एक अप्लाइड टॉपिक है। और आप देखेंगे कि अभी तक पिछले वर्षों में इससे छह प्रश्न पूछे गए हैं, यानी ये कितना महत्वपूर्ण है आप इसी से समझ सकते हैं कि अभी तक जितने भी टॉपिक्स हमने देखे उनमें इतने प्रश्न पिछले वर्षों में कभी नहीं पूछे गए जितना कि सिर्फ एक टॉपिक से ये प्रश्न पूछे गए, यानी सिक्स प्रश्न, छह प्रश्न इस टॉपिक से पूछे गए। तो इसी से अंदाजा लगा सकते हैं कि ये आपके लिए कितना महत्वपूर्ण है। इसके बाद क्या है कि जो एटमॉस्फेरिक सर्कुलेशन है, जो वायुमंडलीय परिसंचरण है, ये भी आपके लिए महत्वपूर्ण है, इससे भी प्रश्न पूछे जाते हैं। हाँ, ये अलग बात है कि ये उतना महत्वपूर्ण नहीं है, लेकिन क्या है कि इससे जुड़े हुए कह सकते हैं कि जो अन्य कंसेप्ट हैं वो आपके लिए महत्वपूर्ण है, तो वहां से ये प्रश्न पूछे जाते हैं। और फिर क्या है कि जो साइक्लोन है, तो ये भी क्या है कि साइक्लोन चूंकि क्या है कि विश्व में अलग अलग क्षेत्रों में, जैसे अभी हम देखें तो अपने देश में भी क्या है कि साउथ में जब ने हमने देखा था कि यहाँ पर साइक्लोन का प्रभाव अभी चार पाँच महीने पहले देखा गया था। तो क्या है कि जहाँ भी विश्व में विभिन्न जो चक्रवात आते हैं तो उनसे करंट से जोड़कर इसके जो कंसेप्ट है वो UPSC आपसे पूछता है। यानी क्या है कि करंट भी आपको तैयार करना है और उसी के साथ जो स्टैटिक सेक्शन है उसको भी आप अच्छे से पढ़ के तैयार कीजिए। तो ये भी क्या है कि ये भी आपके लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक है। फिर क्या है, जेट स्ट्रीम है, जलवायु प्रदेश है। तो देखिए इसमें क्या है कि जेट स्ट्रीम क्या है कि ये भी एक अप्लाइड सेक्शन है। सामान्य तौर पे इस टॉपिक के बारे में आपकी बेसिक समझ होनी चाहिए। हाँ, अगला जो टॉपिक है जलवायु प्रदेश, ये क्या है, इससे जुड़े हुए प्रश्न अक्सर पूछे जाते हैं। और देखिए तो पिछले वर्षों में इस टॉपिक से पांच प्रश्न पूछे गए हैं। जैसे हमने देखा कि वर्षा से छह प्रश्न पूछे गए हैं, ठीक उसी पैटर्न पे क्या है कि क्लाइमेटिक रीजन से इसका मतलब क्या है कि पांच प्रश्न पूछे गए हैं, इसका मतलब इसके प्रश्न आने की संभावना है। अब ये कौन-कौन से इसके सब टॉपिक से प्रश्न पूछे जाते हैं वो हम डिटेल में देखेंगे। फिर क्या है कि भारतीय मानसून एवं जो जलवायु है, इस खंड से भी क्या है कि लगातार प्रश्न आपके पूछे जाते हैं। और आप देखेंगे तो विगत वर्षों में अगर जलवायु विज्ञान की बात करें तो जो जितने प्रश्न लगभग जलवायु विज्ञान के सभी खंडों को जोड़कर हम देखें उतने प्रश्न लगभग केवल इसी टॉपिक से पूछे गए हैं। तो इस दृष्टिकोण से क्या है कि आप समझ सकते हैं कि जो भारतीय मानसून है और जो जलवायु है ये आपके लिए कितना महत्वपूर्ण है और इसके किस टॉपिक से या कौन से वे टॉपिक है जहां से इस खंड से प्रश्न पूछे जाते हैं, उनकी चर्चा हम देखेंगे। लेकिन क्या है कि परीक्षा के दृष्टिकोण से जो भारतीय मानसून एवं जलवायु टॉपिक है ये बहुत ही महत्वपूर्ण है। एक तरह से कह सकते हैं इसमें बहुत सारे कंसेप्ट भी हैं और उसी के साथ ये क्या है कि एप्लीकेशन है, यानी कि ये क्या है कि फिजिकल Geography के साथ जो भारत का भूगोल है उससे भी जुड़े हुए प्रश्न इससे बनते हैं। यही कारण है कि इस खंड से आपको कोई न कोई प्रश्न प्रत्येक वर्ष आपके प्रश्न पत्र में देखने को मिल जाता है। फिर हम बात कर लें कि जो क्लाउड्स हैं यानी जो बादल है, ये भी क्या है कि आपके लिए महत्वपूर्ण है। इस टॉपिक से तीन प्रश्न पूछे गए हैं। सामान्य तौर पे छोटा टॉपिक है लेकिन इस टॉपिक से प्रश्न आने की संभावना बनी रहती है और ये इंटरेस्टेड टॉपिक भी है। तो ऐसे टॉपिक्स को आप क्या करिए कि इसके बेसिक जो कंसेप्ट हैं, जो इसकी आधारभूत समझ है, उसको आप समझ लीजिए, क्योंकि ये प्रेसिपिटेशन से जुड़ा हुआ टॉपिक है और इसके बहुत सारे कह सकते हैं कि इम्पैक्ट भी देखने को मिलते हैं, तो ये आपके लिए महत्वपूर्ण है। फिर इसी में क्या है कि तापीय प्रतिलोमन है, ये टेम्परेचर से जुड़ा हुआ टॉपिक है। इसी में क्या है कि इसका एप्लीकेशन फॉग है, तो कोहरा चूंकि देखने को अक्सर मिलता है, इसके बहुत सारे इम्पैक्ट देखने को मिलते हैं, तो इससे जुड़ा हुआ ये टॉपिक है। इससे भी क्या है कि एक प्रश्न आया है और ये क्या है कि टेम्परेचर से जुड़े हुए टॉपिक हैं। जब टेम्परेचर को आप अच्छे से पढ़ेंगे तो क्या है कि उसी के साथ इसको भी कोरिलेट कर लीजिए, तो ये भी टॉपिक आपका तैयार हो जाएगा। उसके बाद एक टॉपिक बचता है अस्थानी पवनें, लोकल विंड। जैसे हमने परिसंचरण के बारे में बात किया, ये भी वहीं से जुड़ा हुआ टॉपिक है कि क्या है कि जब किसी सीमित क्षेत्र में कोई पवन का प्रवाह होता है तो वो किसी खास नाम से जानी जाती है। उसी के आधार पर क्या है कि इसके विभाजन किए जाते हैं और अक्सर इससे जुड़े हुए प्रश्न आपके पूछ लिए जाते हैं। तो ये है। अब यहाँ तक हमने देख लिया कि जो क्लाइमेटोलॉजी के जो महत्वपूर्ण टॉपिक्स थे वो हमने देख लिया। इसके बाद क्या है कि जो समुद्र विज्ञान है, जो ओशनोग्राफी है उसके टॉपिक्स की चर्चा कर लेते हैं। इसमें जो सबसे पहला टॉपिक है वो है महासागरीय जल का तापमान, यानी temperature of the ocean water. ये क्या है? ये आपके लिए महत्वपूर्ण है। क्यों महत्वपूर्ण है? तो देखिए, जैसे हमने तापमान सामान्य स्तर पे हमने जलवायु विज्ञान में पढ़ा, ठीक वैसे ही क्या है कि समुद्र विज्ञान में जो सागरी जल है उसके तापमान के बारे में इसमें पढ़ते हैं। और ये भी क्या है कि एक तरह से अप्लाइड टॉपिक है। जैसे सागरी जल का जो तापमान होता है वो आगे चलकर लवणता को प्रभावित करता है, सागरी जो जलधाराएं होती है उससे इसका जुड़ा हुआ संबंध है, और अन्य जो विभिन्न प्रकार के जैसे कोरल रीफ है या जो अन्य टॉपिक्स हैं उनसे ये जुड़ा हुआ टॉपिक है। इस कारण से क्या है कि जो महासागरी जल का तापमान है ये टॉपिक आपके लिए महत्वपूर्ण है। और आप देखेंगे कि इस टॉपिक से अब तक दो प्रश्न पूछे गए हैं, तो इस दृष्टिकोण से भी महत्वपूर्ण है। हमने बताया कि जो लवणता होती है यानी सागरी जल की जो लवणता होती है वो भी क्या है कि इसके तापमान से कह सकते हैं कुछ हद तक जुड़ी हुई है, तो ये भी टॉपिक आपके लिए महत्वपूर्ण है। ये अलग बात है कि अभी तक इस टॉपिक से प्रश्न देखने को हमें नहीं मिल रहे, लेकिन क्या है कि इनडायरेक्टली अगर हम देखेंगे तो इस टॉपिक से एक प्रश्न पूछा गया है, तो ये भी हम देख सकते हैं। महासागरी जो जलधाराएं हैं, जो ओशियन करंट है, ये क्या है कि ये आपके लिए महत्वपूर्ण है। क्यों? क्योंकि अक्सर जैसे अभी क्या है कि अल नीनो ला नीनो चर्चा में बना हुआ है, ये कहा जा रहा है कि वर्ष 2023 की तुलना में 2024 में जो लानीना है उसका प्रभाव अधिक होगा, और इस कारण से जो मानसून 2023 में वर्षा प्राप्त हुई थी उससे अच्छी वर्षा 2024 में देखने को मिलेगी। तो इस दृष्टिकोण से क्या है कि ये महत्वपूर्ण हो जाता है। और इसमें भी क्या है कि जो विभिन्न महासागरीय जलधाराएं हैं अलग अलग क्षेत्रों में, उनके कह सकते हैं कि प्रभाव देखने को मिलते हैं। तो इससे जुड़े हुए प्रश्न आपके पूछे जाते हैं कि आखिर इनकी अवस्थिति क्या है, इनका नेचर क्या है, इनकी प्रकृति क्या है। तो इस दृष्टिकोण से क्या है कि ये महत्वपूर्ण है। इसी के साथ ज्वार भाटा टॉपिक आपके लिए महत्वपूर्ण है, इससे एक प्रश्न पूछा गया है। जो महासागरीय तरंगे हैं वो भी आपके लिए महत्वपूर्ण है। जो कोरल रीफ है, प्रवाल भित्ति है, इससे तीन प्रश्न पूछे गए हैं। तो क्या है कि अगर हम देखें थोड़ा सा जलवायु के कंटेक्स्ट में कि जो विभिन्न परिवर्तन हो रहा है, तो उस दृष्टिकोण से क्या है कि ये महत्वपूर्ण टॉपिक्स है, यहाँ से प्रश्न अक्सर पूछे जाते हैं। तो ये हमने देख लिया कि फिजिकल Geography में जो महत्वपूर्ण टॉपिक्स हैं जहां से प्रश्न पूछे जाने की संभावना है। इसके अलावा भी बहुत सारे प्रश्न पूछे जाते हैं जो क्या है कि एक से अधिक टॉपिक्स को जोड़कर पूछे जाते हैं, जिसको हम विविध श्रेणी में रखते हैं। तो इनसे भी आने वाले जो प्रश्न हैं वो कहीं ना कहीं क्या है कि ये जो ऊपर के प्रश्न दिए गए हैं इन्हीं से जुड़े हुए हैं। तो देखिए, इसका पीडीएफ भी आपको संस्कृति आईएएस के टेलीग्राम पे देखने को मिल जाएगा। तो ये जो हमने दिखाया इसके बारे में आपको क्या करना है कि पहले इन टॉपिक्स को मेंशन कर लेना है और इसमें ये देखना है कि आपकी तैयारी इन टॉपिक्स में किस स्तर की है और जो सेक्शन आपके वीक हैं उनको क्या करिए कि उनसे जुड़े हुए जो अवधारणात्मक पक्ष हैं, जो कंसेप्चुअल टॉपिक्स हैं या जो भी तथ्य हैं उनको प्रिपेयर करिए, उनसे जुड़े हुए जो फैक्ट्स हैं उनको नोट डाउन कर लीजिए और उनको एक बार रिवाइज कर लीजिए। अब देखिए इसी के बारे में क्या है कि जो हमने विभिन्न टॉपिक्स पढ़े उनके कौन से सब टॉपिक्स हैं जहां से प्रश्न पूछे जाते हैं। जैसे जो पहला टॉपिक था महासागरी नितल उच्चावच, ओशियन बॉटम रिलीफ, इसके कौन से टॉपिक हैं? तो देखिए इसमें क्या है कि बेसिक तौर पे क्या है कि जो उच्चतामिति वक्र है इसके बारे में आपको बेसिक समझ होनी चाहिए और इसी के साथ जो विभिन्न गहराई वाले जो मंडल है वहां पे कौन सी आकृतियां हैं, उनकी विशेषताएं कौन सी है, इससे जुड़े हुए प्रश्न आपके पूछे जाते हैं। तो ये क्या है कि ये आपके लिए महत्वपूर्ण है। और जो विभिन्न आकृतियां हैं उनकी विशेषताएं क्या है वो भी क्या है कि आपको थोड़ा सा उन पे जो महत्वपूर्ण वहां पे आकृतियां बनती हैं उनके बारे में बेसिक समझ या उनसे जुड़े हुए जो तथ्य हैं वो आपको आने चाहिए। तो ये है। इसी के साथ क्या है कि सामान्य तौर पे जो बड़े महासागर है जैसे प्रशांत महासागर, अटलांटिक महासागर, हिंद महासागर, इनकी क्या है कि नितल उच्चावच क्या है उसको आप एक बार देख लीजिए। जैसे कहाँ सबसे गहरा स्थान है, कहाँ छिछला स्थान है, उससे जुड़े हुए अगर कोई चर्चा में कह सकते हैं स्थान आ रहे हैं, प्लेस आ रहे हैं, तो उनको एक बार नोट डाउन कर लीजिए। इसके बाद क्या है कि जो पृथ्वी की आंतरिक संरचना है ये क्या है कि एक अप्लाइड टॉपिक है और यहाँ से अक्सर प्रश्न पूछे जाते हैं। जैसे इससे दो प्रश्न पूछे गए। इसमें क्या करना है कि आपको बेसिक तौर पे ये जान लेना है कि इसका अध्ययन कैसे किया गया है, किन आधारों पर किया गया है, लेकिन जो महत्वपूर्ण है वो क्या है कि जो इसका वर्गीकरण किया गया है वो महत्वपूर्ण है, जिसमें क्या है कि इसका जो यांत्रिक वर्गीकरण है और दूसरा जो रासायनिक वर्गीकरण है, इसके आधार पर इसके कितने भाग किए गए हैं, उनकी विशेषताएं क्या है। और फिर देख लीजिए कि इनके अध्ययन के आधार पर जो पृथ्वी की संरचना है वो किस प्रकार के, यानी कि जो क्रस्ट मेंटल कोर है उनकी अवस्थाएं क्या है, उनकी विशेषताएं क्या है, इनका प्रभाव क्या देखने को मिलता है। तो ये आपके लिए महत्वपूर्ण है। इसी के साथ जो हमने मूवमेंट देखा था यानी कि जो संचलन है, इसमें क्या है कि अंतर्जनित, इसके अंतर्गत क्या है कि विभिन्न संचलन होते हैं, उनके प्रभाव देखने को मिलते हैं। जैसे अगर हम बात करें तो जो बलन बनता है वो इसी के अंतर्गत है, जो भ्रंश बनता है, तो उस आधार पर क्या है कि इंडोजेनेटिक फोर्स को आप एक बार रिवाइज कर लीजिए और विभिन्न जो संचलन होते हैं उनके कौन से प्रभाव हमें देखने को मिलते हैं वो भी एक बार रिकॉल कर लीजिए। और जो एक्सोजेनेटिक मूवमेंट है यानी जो बहिर्जनित भू संचलन है, इसका क्या है कि जैसे मृदा, मास वेस्टिंग, जो कह सकते हैं लैंडस्लाइड होता है उससे संबंध है, तो ये भी आपके लिए महत्वपूर्ण है। इसमें क्या है कि जो अनाच्छादन की क्रिया होती है जिसमें क्या है कि अपक्षयन, अपरदन और मास वेस्टिंग होती है। तो ये एक बार देख लीजिए कि आखिर अपक्षयण की प्रक्रिया क्या है, अपरदन की प्रक्रिया क्या है, मास वेस्टिंग क्या होता है और इसके प्रभाव क्या देखने को मिलते हैं और इसके एप्लीकेशन क्या है, तो ये आपके लिए महत्वपूर्ण है। फिर क्या है कि जो चट्टान हमने बताया, तो इसमें ये देख लीजिए मूल रूप से क्या है कि आखिर चट्टान होती क्या है, इसके कौन से प्रकार होते हैं, टाइप्स ऑफ रॉक्स क्या होते हैं, उनकी विशेषताएं क्या होती हैं, और फिर देख लीजिए कि रॉक साइकिल होती क्या है, कैसे एक रॉक्स दूसरे में परिवर्तित होती है, किन कारण से परिवर्तित होती है, जो रॉक साइकिल है ये कैसे चलती है, इसके कौन से प्रभाव हमें देखने को मिलते हैं। और इसी में क्या है कि आपको प्रेजेंट में जो अवसादी और जो परतदार चट्टान है इसके एप्लीकेशन से जुड़े हुए प्रश्न पिछले वर्षों में पूछे जा रहे हैं, तो वो भी आपको ध्यान में रखना है। तो ये हमने देख लिया। अगला जो टॉपिक है वो है प्लेट विवर्तनिकी सिद्धांत और दूसरा महाद्वीपीय विस्थापन सिद्धांत। तो जैसा हमने पहले ही बताया कि क्या है कि इसमें बेसिक तौर पे आपको समझ लेना है कि आखिर प्लेट क्या होता है, प्लेट का कंसेप्ट क्या है, प्लेट टेक्टोनिक होता क्या है, थ्योरी क्या है, ये इसके बारे में ये थ्योरी किसने दिया था, और फिर देख लीजिए कि जो प्लेटों का संचलन होता है वो किस संदर्भ में होता है, कितने प्रकार से होता है, तो ये भी आपके लिए महत्वपूर्ण है। और इसमें जो विभिन्न प्लेट हैं उनके विकास की जो प्रक्रिया है, उनके मूवमेंट की जो प्रक्रिया है और उसके कारण कौन से प्रभाव देखने को मिलते हैं, कौन से कह सकते हैं स्थल स्वरूपों की उत्पत्ति होती है, ये भी क्या है कि आपके लिए महत्वपूर्ण है। और फिर देख लीजिए कि जो प्लेट टेक्टोनिक सिद्धांत है इसका आखिर मूल रूप से वर्तमान में क्या उपयोग है, यानी कि इसके एप्लीकेशन क्या है। और इसी तरह क्या है कि जो दूसरी थ्योरी दी गई है इसके बारे में भी आप बेसिक तौर पे जो बेसिक बेसिक बातें हैं उनको समझ लीजिए। ये हो गया। अगला जो टॉपिक है वो भूकंप है। इसमें भी क्या करना है कि इससे जो प्रश्न पूछे गए हैं वो दो हैं। तो वर्तमान में क्या है कि अलग-अलग क्षेत्रों में, जैसे अपने देश में भी और विश्व के विभिन्न क्षेत्रों में क्या है कि भूकंप की घटनाएं देखने को मिलती हैं। तो पहला क्या है कि आपको उन लोकेशन को देखना है कि आखिर ये कहाँ पर हो रही है और उसके कारण को देखना है कि आखिर किस प्रकार के प्लेट से इसका संबंध है। और फिर क्या है कि बेसिक तौर पे जो भूकंपी तरंगे होती हैं, जो सिस्मिक वेव होती हैं, यानी जो primary waves P, secondary waves और जो सरफेस वेव होती हैं, इनके बारे में बेसिक समझ आपको आनी चाहिए। और जो दो पैमाने हैं, क्योंकि इससे प्रश्न पूछे जा रहे हैं, जो मर्केली पैमाना है और दूसरा जो रिक्टर पैमाना है, मूलभूत अंतर क्या है, इनके मापन की प्रक्रिया क्या है और इसमें कौन से कह सकते हैं मानक अपनाए जाते हैं, यहां से प्रश्न पूछे जाते हैं। और विश्व में जो भूकंप का वितरण है जहां भूकंप आने की संभावना है उस पेटी को भी आपको अच्छे से देख लेना है। और कैसे भूकंप प्लेट टेक्टोनिक थ्योरी से जुड़ता है, यानी जो ये थ्योरी है कैसे भूकंप की व्याख्या करता है, इसके बारे में भी क्या है कि बेसिक समझ आपको होनी चाहिए। और इसी में क्या है कि इसी का एक एप्लीकेशन है सुनामी, क्योंकि अक्सर अलग अलग क्षेत्रों में ये देखने को मिलता है, तो ये भी आपके लिए महत्वपूर्ण है। अगला टॉपिक है जो ज्वालामुखी क्रिया है और इससे निर्मित जो विभिन्न स्थलाकृतियां हैं, जो लैंडफॉर्म बनते हैं। तो इसमें क्या है कि पहले तो ये देखिए कि वर्तमान में करंट के पर्सपेक्टिव में यदि विश्व में कहीं कोई वोल्केनिक एक्टिविटी देखने को मिली है तो आखिर वो कहां पर देखने को मिली है और क्यों देखने को मिली है। फिर देख लीजिए कि आखिर जो ये वोल्केनिक प्रक्रिया होती है इसके पीछे काज क्या है, कौन से कारण है कि वहां देखने को मिल रहे हैं। विश्व में जो विभिन्न वोल्केनिक क्षेत्र है उनके बारे में बेसिक समझ आपको आनी चाहिए और उसमें भी उसका नेचर कैसा है, वो वर्तमान में क्या एक्टिव है, क्या वो इनएक्टिव है या क्या संभावित है। तो इस तरह की क्या है कि जो विभिन्न इससे जुड़े हुए तथ्य हैं और जो ज्वालामुखी का जो हम वर्गीकरण करते हैं, जिसके बारे में हमने आपको बताया कि ये आपको जानना होगा कि वर्तमान में उसकी स्थिति क्या है, तो ये भी आपको जानना है। और इसके आधार पर क्या है कि प्लेट टेक्टोनिक थ्योरी कैसे वोल्केनिक प्रक्रिया की व्याख्या करता है, वो भी संक्षिप्त में देखिए, क्योंकि जैसे मैंने बताया ये थ्योरी जो है क्या है कि भूकंप, ज्वालामुखी और पर्वत रचना के बारे में डिटेल से व्याख्या करता है, तो ये आपको आना चाहिए। तो ये हमने देख लिया। और इसमें क्या है कि जो विभिन्न लैंडफॉर्म बनते हैं, यानी जो वोल्केनिक प्रक्रिया होती है उसके द्वारा विभिन्न प्रकार की जो स्थलाकृतियां बनती है वो आपके लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट है। इसे सीधे दे देता है कि ये जो स्थलाकृति है ये कहाँ बनती है, क्यों बनती है, तो ये आपके लिए महत्वपूर्ण है। अगला जो टॉपिक है वो है क्लाइमेटोलॉजी का, यानी जैसे हमने बताया कि हीट बजट, तो इसकी जो बेसिक संकल्पना है वो आप देख लीजिए कि कैसे आता है सौर प्रकाश, कितना उसका अवशोषण होता है, कितना वो रिफ्लेक्ट होता है, कितना विकिरित होता है, और फाइनली जो उसका एक बजट बनता है उसके बारे में आपको देखना है। आने वाले समय में जो कह सकते हैं पार्थिव विकिरण की जो घटना हो रही है, जिससे क्या है कि तापमान बढ़ रहा है, वो कैसे हो रहा है, इससे जुड़े हुए प्रश्न आपके पूछे जाते हैं। और इससे जुड़े हुए जो विभिन्न टर्मिनोलॉजी है, जो शब्दावली है, वो भी आपको आना चाहिए। जैसे अल्बिडो, प्रकीर्णन क्या होता है, विसरण क्या होता है, जो बेसिक बेसिक शब्द है ये क्या है, इनके मायने क्या है, ये आपको आने चाहिए। और इंपॉर्टेंट टॉपिक जो तापमान है, जो टेम्परेचर है, जहां से दो प्रश्न पूछे गए, इसमें क्या है कि आपको ये जानना होगा कि आखिर तापमान होता क्या है, इसको प्रभावित करने वाले कौन से कारक हैं, कौन से कारण हैं जो तापमान को प्रभावित करते हैं, और फिर क्या है कि इसके वितरण को, यानी इसका जो क्षैतिज वितरण है और जो ऊर्ध्वाधर वितरण है, इसको भी आपको डिटेल में देखना है, क्योंकि यहां से जुड़े हुए प्रश्न आपके पूछ लिए जाते हैं। अगला जो टॉपिक है वो है वायुमंडलीय आर्द्रता।
तो बेसिक स्तर पे आप समझिए कि ह्यूमिडिटी होती क्या है, इसके निर्धारण कैसे किए जाते हैं और इसके टाइप्स क्या होते हैं, उनकी विशेषताएं क्या होती हैं और इसके प्रभाव क्या देखने को मिलते हैं। तो ये यहाँ से प्रश्न पूछे जाने की संभावना है, तो ये आप देख सकते हैं। अगला है वायुमंडलीय दाब, वायु दाब कटिबंध और भूमंडलीय पवनें। मैंने बोला था ये आपके लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट है। ये क्या है कि ये टॉपिक जो है यहाँ से डायरेक्ट प्रश्न भी पूछे जाते हैं और इससे जुड़े हुए जो आधारित अन्य कंसेप्ट हैं या दूसरे टॉपिक से जो ये जुड़कर प्रश्न आपसे पूछे जाते हैं। इसमें क्या है कि बेसिक तौर पे आपको ये जानना चाहिए कि वायुमंडलीय दाब आखिर होता क्या है, इसके निर्धारक कारक कौन से हैं, कैसे ये निर्धारित होता है, इसका डिस्ट्रीब्यूशन क्या है, इसका वितरण क्या है और इसी के साथ जो विभिन्न बेल्ट्स बनते हैं वो क्या होते हैं, उनके प्रभाव क्या देखने को मिलते हैं। तो यहाँ से प्रश्न आपके बनते हैं। और इसमें भी क्या है कि जब इसका अप्लाइड सेक्शन आता है भूमंडलीय पवनें कि आखिर ये होती क्या है, इनके कौन से प्रकार होते हैं, तो उनसे जुड़े हुए भी प्रश्न पूछते हैं। और इसी का अप्लाइड सेक्शन है कि इन पेटियों का जो शिफ्टिंग होता है वो क्या होता है और इसका प्रभाव क्या देखने को मिलता है। तो ये क्या है कि ये कुछ इसके सब टॉपिक हैं जो आपसे पूछे जा सकते हैं। अगला जो टॉपिक है वो है प्रेसिपिटेशन यानी वर्षण। ये भी क्या है कि आपके लिए अत्यंत महत्वपूर्ण है। यहाँ से हमने बताया कि जलवायु विज्ञान में सबसे अधिक प्रश्न पूछे गए हैं, तो इस कारण से ये आपके लिए महत्वपूर्ण है। तो बेसिक तौर पे आपको ये देखना है कि जो वर्षण होता है ये आखिर होता क्या है, वर्षण की जो प्रोसेस है, प्रक्रिया है, ये कैसे होती है। इसी में क्या है कि इससे जुड़ा हुआ जो जलचक्र की पूरी प्रक्रिया है ये आपको समझ में आना चाहिए, क्योंकि इसका एप्लीकेशन आपको इन्वायरमेंट में भी देखने को मिलेगा। तो ये आपको देख लेना है। फिर क्या है कि इसके कौन से टाइप्स होते हैं, उनका वितरण विश्व में कहाँ है और इनकी विशेषताएं क्या है, ये कैसे अन्य क्षेत्रों को प्रभावित करती हैं, ये आपसे पूछता है। और इसी में क्या है कि जो वर्षा का विश्व वितरण है वो कैसा है, उसका प्रभाव क्या देखने को मिलता है, कौन से कारण है उस प्रकार के वर्षा का वहां होने के लिए, ये सारे तथ्य हैं जहां से प्रश्न आपके पूछे जा सकते हैं। तो ये भी आपके लिए महत्वपूर्ण है। अगला जो टॉपिक है वो है वायुमंडलीय परिसंचरण यानी एटमॉस्फेरिक सर्कुलेशन। इससे जुड़े हुए प्रश्न अभी तक केवल एक पूछे गए हैं, लेकिन आने वाले समय में क्या है कि इससे प्रश्न पूछे जा सकते हैं। मूल रूप से क्या है कि आपको बेसिक तौर पे समझ लेना है कि आखिर वायुमंडलीय परिसंचरण होता क्या है और इससे संबंधित जो विभिन्न सिद्धांत दिए गए उनको संक्षिप्त में देख लीजिए। अगला है जो चक्रवात का टॉपिक, जिसमें दो प्रकार के चक्रवात आपको देखने को मिलेंगे। पहला उष्णकटिबंधीय चक्रवात और दूसरा शीतोष्ण कटिबंधीय चक्रवात। तो पहले क्या है कि आपको बेसिक समझ होनी चाहिए कि आखिर साइक्लोन होता क्या है, ये कब उत्पन्न होता है, कौन से कारक इसको प्रभावित करते हैं। फिर ऐसे ही क्या है कि एंटी साइक्लोन क्या होता है, प्रति चक्रवात क्या होता है, ये दोनों में मूलभूत अंतर क्या होता है, कहां पर कौन से चक्रवात हमें वर्तमान में कहें कि साल भर में अगर कहीं पर कोई चक्रवात आया है तो उसके लोकेशन को आप जानिए, उसके कौन से इंपैक्ट देखने को मिले हैं और किस कारण से वहां उत्पन्न हुआ है। और फिर क्या है कि जो चक्रवात के विभिन्न प्रकार हैं ये कैसे निर्मित होते हैं, इनकी अपनी विशेषताएं क्या हैं और इनके कौन से प्रभाव देखने को मिलते हैं, इनसे जुड़े हुए प्रश्न आपके पूछे जाते हैं। इसी के साथ क्या है कि जो जेट स्ट्रीम है इससे भी जुड़े हुए अप्लाइड प्रश्न पूछे जाते हैं। तो पहले तो क्या है कि आपको जेट स्ट्रीम की बेसिक समझ होनी चाहिए कि आखिर ये होता क्या है, कितने प्रकार की जेट स्ट्रीम होती है, उन सभी प्रकारों के बारे में, यानी जो विभिन्न जेट स्ट्रीम के प्रकार हैं उनके जो बेसिक विशेषताएं हैं उनको आप जानिए। और फिर क्या है कि इसका मौसम पर कौन सा इंपैक्ट पड़ता है, ये मोस्ट इंपॉर्टेंट है, तो यहां से प्रश्न आपके बन सकते हैं। अगला है क्लाइमेटिक रीजन यानी जलवायु प्रदेश। तो क्या है कि ये आपको देखना है कि विश्व में महत्वपूर्ण रूप से कौन से जलवायु प्रदेश निर्धारित किए गए हैं, किन्होंने निर्धारित किया है, उनके जलवायु प्रदेश की विशेषताएं क्या है, किस आधार पर इन्होंने ये वर्गीकरण प्रस्तुत किया है और उनको कैसे डिनोट किया जा रहा है, क्योंकि इससे जुड़े हुए प्रश्न आपके पूछे जाते हैं। और फिर क्या है, विभिन्न जो जलवायु प्रदेश होते हैं उनकी मूलभूत विशेषताएं आखिर होती क्या है, उनके बारे में आपको स्पष्ट रूप से मालूम होना चाहिए कि किस सिंबल के साथ वो प्रदर्शित की जाती हैं, उनकी विशेषताएं क्या है, उनके प्रभाव वहां पर क्या देखने को मिलते हैं। और इसी से जुड़ा हुआ भारत में भी कि भारत में कौन से जलवायु प्रदेश देखने को मिलते हैं, तो इनसे प्रश्न आपके पूछे जाते हैं। तो ये हमने जलवायु प्रदेश देख लिया। इसी में क्या है कि एक महत्वपूर्ण टॉपिक है वो है भारतीय मानसून एवं जलवायु, क्योंकि ये क्या है कि ये फिजिकल Geography के साथ इंडिया के मानसून से जुड़ा हुआ प्रश्न है या टॉपिक है, तो यहां से भी क्या है कि लगातार प्रश्न पूछे जाते हैं। सबसे पहले क्या है कि आखिर आपको मालूम हो कि मानसून जलवायु में अंतर क्या है, ये होते क्या है। फिर देखिए कि भारतीय जो मानसून है इसकी उत्पत्ति की प्रक्रिया क्या है, या फिर इसके पूरी प्रक्रिया के बारे में आपको बेसिक समझ होनी चाहिए कि कैसे ये बनता है, कैसे ये समाप्त होता है। इससे जुड़े हुए प्रश्न आपके पूछे जाते हैं। और भारत में जो वार्षिक वर्षा है उसका डिस्ट्रीब्यूशन क्या है, भारत के जो विभिन्न क्षेत्र हैं वहां पर कितनी वर्षा प्राप्त होती है, किस प्रकार की प्राप्त होती है, उसके कारण क्या है और उसके प्रभाव क्या है, इनसे जुड़े हुए प्रश्न लगातार आपसे पूछे जा रहे हैं। और इसी से जुड़ा हुआ ये टॉपिक है क्लाउड यानी बादल। तो यहां से भी प्रश्न आपके बनते हैं कि बादल होते क्या हैं, ये कितने प्रकार के होते हैं, इनके वर्गीकरण को स्पष्ट कीजिए, इनकी विशेषताएं क्या है, इनका प्रभाव क्या होता है, इनसे किस प्रकार की वर्षा होती है, इनसे जुड़े हुए भी प्रश्न आपसे पूछे जाते हैं। इनकी संख्या जो है विगत वर्षों में यहाँ से तीन प्रश्न पूछे गए, यानी ये भी टॉपिक आपके लिए महत्वपूर्ण है। तो अगर हम देखें तो भारतीय मानसून, जलवायु, वर्षा और बादल से तो लगभग क्या है कि अगर इस तीन टॉपिक को देखें तो यहाँ से 10 से 15 प्रश्न आपसे पूछे गए। तो ये क्या है कि ये टॉपिक आपके लिए महत्वपूर्ण है। इसी के साथ क्या है कि तापी प्रतिलोमन कोहरा, ये भी टॉपिक महत्वपूर्ण है। इसमें क्या है कि बेसिक तौर पे आपको इन्वर्जन देखना है कि आखिर इन्वर्जन होता क्या है, कितने प्रकार का होता है, कब उत्पन्न होता है, इसके प्रभाव क्या देखने को मिलते हैं। और फिर क्या है कि जो विभिन्न इसके प्रभाव हैं वही क्या है कि इसका एप्लीकेशन कोहरा के रूप में देखने को मिलता है। तो आपको कोहरा देख लेना है, कब ये बनता है, बनने के पीछे कारण क्या है, कौन से आधार है और इसका प्रभाव क्या देखने को मिलता है। तो ये क्या है कि ये टॉपिक आपके लिए महत्वपूर्ण है। यहाँ से देखेंगे तो अभी तक एक प्रश्न आया है, लेकिन इस वर्ष प्रश्न आने की संभावना प्रबल है। और फिर क्या है कि जो लोकल विंड्स हैं, ये क्या है कि ये परिसंचरण से ही जुड़ा हुआ उसका एक अप्लाइड टॉपिक है कि अलग अलग क्षेत्रों में जो विभिन्न कह सकते हैं कि जो पवनों का प्रसार देखने को मिलता है, प्रवाह देखने को मिलता है, वो कौन सी है। तो विश्व में जो विभिन्न कह सकते हैं कि जो लोकल विंड्स हैं, जो स्थानीय पवनें हैं, उनके बारे में आपको मालूम होना चाहिए, उनके नाम मालूम होने चाहिए कि किस क्षेत्र में ये प्रवाहित होती है। तो इससे जुड़े हुए प्रश्न आपके पूछे जाते हैं। अगला जो है वो है महासागरीय जल का तापमान, यानी यहाँ से ओशनोग्राफी के टॉपिक्स हम देख लेते हैं। तो ये क्या है कि जो महासागरीय जल का जो तापमान होता है वो कैसे निर्धारित होता है, कैसे परिवर्तित होता है। इसमें भी क्या है कि आपको ये देखना है कि जो महासागरीय जल है इसका जो अक्षांशीय वितरण है वो कैसा है और महासागरीय जल का ऊर्ध्वाधर जो तापमान है वो कैसे निर्धारित होता है और ये कितना होता है। तो इसके बारे में भी आपको जानना है और इसके जो प्रभाव हैं वो भी आपको देखने हैं। और इससे जुड़े हुए जो विभिन्न तथ्य हैं, जैसे अगर हम बात करें कि जो ताप प्रवणता मंडल है वो आखिर क्या होता है, शीतल जल मंडल क्या होता है, तो ऐसे जो शब्दावली है इनके बारे में भी बेसिक बेसिक समझ आपको डेवलप करना है। अब अगला टॉपिक देख लेते हैं, वो है महासागरीय जल की लवणता यानी सैलिनिटी। तो बेसिक तौर पे आपको ये जानना है कि महासागरीय जल की लवणता कहने के पीछे आखिर तात्पर्य क्या है, तो लवणता होती क्या है और कैसे महासागरीय जल की लवणता प्रभावित होती है, यानी इसको प्रभावित करने वाले कारक कौन से हैं, फैक्टर्स, तो उनको आपको देखना है। और फिर क्या है कि जो महासागरीय जल की लवणता का जो डिस्ट्रीब्यूशन होता है, वितरण होता है, वो आपको देखना है कि आखिर इसका क्षैतिज वितरण क्या होता है, यानी अक्षांशीय वितरण और ऊर्ध्वाधर वितरण क्या होता है। और जो प्रशांत महासागर, हिंद महासागर, अटलांटिक महासागर है, यहाँ की जो लवणता है, या ये भी कह सकते हैं कि वैश्विक स्तर पे जो लवणता है, सागरी जो लवणता है, उसका आपको वितरण मालूम होना चाहिए, क्योंकि इससे जुड़े हुए भी प्रश्न आपसे पूछे जाते हैं। और इसी के साथ विभिन्न सागरों के बीच में तुलना करते हुए, जैसे अगर हम बात करें कि खुले सागर की लवणता, अंतःबंद या बंद सागरों की लवणता के बीच में क्या है कि एक तुलनात्मक प्रश्न यहां से पूछे जाते हैं। तो वो भी आपको देखना है कि कौन से सागर बंद है, कौन से अंशतः बंद है, कौन से खुले सागर है, वहां लवणता को कौन से कारण प्रभावित करते हैं। तो विभिन्न जो क्षेत्र हैं वहां जो लवणता का मान है वो आपको बेसिक बेसिक आना चाहिए। तो ये हमने देख लिया। अगला जो टॉपिक है वो कह रहा है महासागरी धाराएं। तो ये क्या है कि ये भी एक इंपॉर्टेंट टॉपिक है, यहाँ से अक्सर प्रत्येक वर्ष आपके प्रश्न पूछे जाते हैं कि महासागरी धाराएं होती क्या हैं, इनके उत्पन्न होने के पीछे कारण कौन से हैं, यानी जलधाराओं की उत्पत्ति के कारण कौन से हैं, इनकी दिशाओं को निर्धारित करने वाले कारक कौन है, और फिर क्या है कि इनके कौन से प्रकार हैं, कहाँ इनकी अवस्थिति है, ये गर्म जलधारा है, ठंडी जलधारा है, किस प्रकार से ये उत्पन्न हुई है, इनकी विशेषताएं क्या है, इनसे जुड़े हुए आपके प्रश्न पूछे जाते हैं। इसी में क्या है कि अल नीनो, ला नीनो या इस तरह के जो ईएनएसओ प्रभाव है, डाइपोल है, इनसे जुड़े हुए प्रश्न पूछे जाते हैं। तो ये भी आपको जानना है और इनके जो इम्पैक्ट है वो सबसे महत्वपूर्ण है कि इन जलधाराओं के प्रभाव क्या देखने को मिलते हैं। तो ये हमने देख लिया। इसका जो अगला टॉपिक है वो है ज्वार भाटा। यहाँ से भी अक्सर प्रश्न पूछे जाते हैं। अगला जो टॉपिक है वो है महासागरी तरंगे यानी ओशियन वेव्स। इसमें क्या है कि आपको बेसिक तौर पे जो विभिन्न वेव्स हैं उनकी विशेषताएं जानना है, उनके कौन से प्रकार होते हैं, आखिर इनका भू आकृतिक महत्व क्या होता है, और इसी के साथ इनसे जुड़े हुए जो छोटे-छोटे कंसेप्ट हैं उनको आप रिवाइज कर लीजिए। और फिर क्या है, जो अगला टॉपिक है वो है प्रवाल भित्ति यानी कोरल रीफ्स। ये काफी इंपॉर्टेंट टॉपिक है। आप देखेंगे इससे विगत वर्षों में तीन प्रश्न पूछे गए हैं। बेसिक तौर पे आपको ये जानना है कि कोरल रीफ्स होते क्या हैं, इनका भौगोलिक वितरण क्या है, कैसे ये बनते हैं, इनको वर्तमान में कौन से कारण है जो प्रभावित कर रहे हैं, यानी वैश्विक स्तर पे इन पर जो प्रभाव पड़ रहे हैं उनके बारे में हमें देखना है, उनके समाधान क्या हो सकते हैं, और इसी के साथ जो विभिन्न कोरल रीफ्स के टाइप्स होते हैं उनके बारे में भी हमें समझना है, और इनके बारे में जो विभिन्न भित्तियां हैं वो कैसे निर्मित होती हैं, प्रवाल विरंजन क्या होता है, इसके कारण क्या है, इनके प्रभाव क्या है, कितने प्रकार के ये होते हैं, ये सारे जो तथ्य हैं वो कहीं ना कहीं आपके परीक्षा के दृष्टिकोण से महत्वपूर्ण है। इसी में क्या है कि मिसलेनियस जो टॉपिक्स होते हैं, जो ऐसे प्रश्न होते हैं जिसको हम पूरी तरह से निर्धारित नहीं कर सकते कि आखिर वो किस टॉपिक से पूछे गए, तो इस प्रकार के जो विभिन्न प्रश्न होते हैं उनको विविध श्रेणी में रखा गया है। तो ऐसे भी बहुत सारे प्रश्न हैं जो पूछे जाते हैं, लेकिन इनका कहीं ना कहीं प्रत्यक्ष अप्रत्यक्ष से जो संबंध है, जो पहले के जो टॉपिक्स हमने बताए, जो महत्वपूर्ण टॉपिक्स थे, उनके सब टॉपिक्स थे, वहां से किस प्रकार के प्रश्न पूछे जा सकते हैं, तो वो कहीं ना कहीं उन्हीं से जुड़े हुए प्रश्न थे। तो ये हमने चर्चा कर ली कि जो भौतिक भूगोल है, यानी जिसमें भू आकृति विज्ञान, जलवायु विज्ञान और समुद्र विज्ञान के जो महत्वपूर्ण टॉपिक्स थे, जो उसके सब टॉपिक्स थे, जहां से प्रश्न पूछे जाने की संभावना प्रबल है, तो उनकी चर्चा हमने कर ली। हम उम्मीद करते हैं कि अगर यहाँ से आप अच्छे से इन टॉपिक्स को रिवाइज कर लेते हैं तो आपको आपके आगामी परीक्षा में इससे प्रश्न देखने को मिलेंगे। अब इसी का जो अगला पार्ट है जिसमें हम देख लेंगे कि जो आर्थिक एवं सामाजिक भूगोल है, क्योंकि ये भी आपके लिए बहुत ही महत्वपूर्ण है और इसमें कौन-कौन से महत्वपूर्ण टॉपिक्स हैं पहले उनको देख लेते हैं जहां से प्रश्न लगातार बन रहे हैं। तो अगर हम बात करें तो इसमें क्या है कि जो भी विश्व और उसमें क्या है कि भारत, दोनों को हम लेके चल रहे हैं, जिसके आर्थिक एवं सामाजिक भूगोल से संबंधित जो भी टॉपिक्स होंगे उनको हमने समराइज किया है। जिसमें जो पहला टॉपिक है वो है भौगोलिक विशेषताएं एवं उनके स्थान, और इसमें भी क्या है कि जो अत्यंत महत्वपूर्ण भौगोलिक प्लेस है, ज्योग्राफिकल जो प्लेस है, उनसे जुड़े हुए प्रश्न लगातार पूछे जा रहे हैं। और अगर विगत वर्षों में पूछे गए प्रश्नों की संख्या की बात करें तो देखिए कि ये डेटा बहुत बड़ा है, यानी कि यहाँ से 34 यानी कि 34 प्रश्न पूछे गए हैं। इसी से आप अंदाजा लगा सकते हैं कि ये टॉपिक या ये जो खंड है आपके लिए कितना महत्वपूर्ण है। अगर इससे आप प्रश्न आते हैं और अगर आप इन टॉपिक्स को नहीं पढ़े हैं तो आपके लिए मुश्किल हो सकता है। दूसरा जो टॉपिक है वो है विश्व भर के जो मुख्य प्राकृतिक संसाधन है। अगर बात करें तो आपके सिलेबस में सीधे लिखा गया है कि प्राकृतिक संसाधनों का विश्व में वितरण, तो यहां से भी लगातार प्रश्न पूछे जाते हैं। और इसमें भी क्या है कि जो एशिया का दक्षिण एशिया वाला हिस्सा है और जो भारतीय उपमहाद्वीप है, इसके संदर्भ में प्रश्न बनने की संभावना अधिक रहती है। तो यहां से जुड़े हुए प्रश्न बन रहे हैं और इनके या इस टॉपिक से आए हुए प्रश्नों की अगर हम बात करें तो ये भी आंकड़ा बड़ा है, यानी यहाँ से 23 यानी 23 प्रश्न विगत वर्षों में पूछे गए हैं। तो इस दृष्टिकोण से ये भी जो खंड है ये हमारे लिए महत्वपूर्ण है। इसके अलावा जो टॉपिक्स हैं उसमें क्या है कि विश्व यानी कि भारत को शामिल करते हुए जो विभिन्न भागों में प्राथमिक, द्वितीयक और जो तृतीयक क्षेत्र है यानी कि प्राइमरी, सेकेंडरी, टर्सरी जो सेक्टर्स हैं, उनके जो उद्योग हैं उनको स्थापित करने के कौन से प्रमुख जिम्मेदार कारक हैं और इन कारकों के साथ क्या है कि विश्व एवं भारत में इनकी जो अवस्थिति है, विभिन्न जो उद्योग हैं उनके टाइप्स हैं, ये जहां पर स्थापित है, इनसे जुड़े हुए प्रश्न आपके लगातार पूछे जा रहे हैं। और यहाँ से पूछे गए विगत वर्षों में अगर प्रश्नों की संख्या की बात करें तो वो नौ प्रश्न नाइन प्रश्न पूछे गए। इसी के साथ जो एग्रीकल्चर सेक्टर है इससे भी लगातार प्रश्न पूछे जा रहे हैं, जैसे कि जो सीड्स है, मैन्योर है, जो केमिकल और बायो फर्टिलाइजर है, इनसे प्रश्न पूछे जा रहे हैं। जो पेस्टिसाइड है या जो सस्टेनेबल एग्रीकल्चर है उससे जुड़े हुए प्रश्न आ रहे हैं, तो ये भी आपके लिए महत्वपूर्ण है। और अगर आप देखेंगे तो इस खंड से 39 प्रश्न यानी उनतालीस प्रश्न पूछे गए हैं। देखिए ये एक छोटा सेक्शन है और यहाँ से जो पूछे गए प्रश्नों की संख्या है वो विगत वर्षों में बड़ी तेजी से बढ़ी है, तो इस कारण से क्या है कि ये आपके लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट है। और चूंकि यहाँ सस्टेनेबल जुड़ रहा है तो लगातार क्या है कि वैश्विक स्तर पे, भारत के स्तर पे सतत जो विभिन्न आयाम हैं उनसे जुड़े हुए प्रश्न पूछे जा रहे हैं, तो इस कारण से ये महत्वपूर्ण है। इसके बाद क्या है कि ट्रांसपोर्ट जो खंड है उससे भी प्रश्न पूछे जाते हैं और देखेंगे कि इस खंड से जो प्रश्न पूछे गए हैं उनकी संख्या 12 है यानी 12 है, तो ये भी आपके लिए महत्वपूर्ण है। और इसी के साथ क्या है कि जो बर्थ रेट है, डेथ रेट है, या इस तरह के जो विभिन्न कह सकते हैं डेमोग्राफिक जो एट्रीब्यूट्स हैं वहां से भी प्रश्न पूछे जाते हैं। ये अलग बात है कि यहां से जो प्रश्न पूछे जा रहे हैं उनकी संख्या बहुत ही कम है, लेकिन बेसिक तौर पे आपको इनका नॉलेज होना चाहिए क्योंकि इनसे जुड़े हुए अन्य टॉपिक में भी प्रश्न पूछ लिए जाते हैं। इसी के साथ क्या है कि लिटरेसी और जो कह सकते हैं कि जेंडर इनइक्वलिटी है, लिंगानुपात है, उससे जुड़े हुए प्रश्न पूछे जाते हैं। आयु संगठन से भी प्रश्न पूछे जाते हैं। ये अलग बात है कि ये जितने भी टॉपिक हैं ये मूल रूप से क्या है कि कह सकते हैं कि जो जनसंख्या भूगोल है उनसे जुड़े हुए ये प्रश्न या ये टॉपिक हैं जहां से प्रश्न पूछे जा रहे हैं। और इसी में क्या है कि जो विभिन्न क्षेत्रों में यानी विश्व के जो विभिन्न भौगोलिक क्षेत्र है वहां पर जो जनसंख्या का वितरण है और इसी के साथ क्या है कि उनको प्रभावित करने वाले कारक और जो बड़े स्तर पे अलग अलग क्षेत्रों से जो माइग्रेशन देखने को मिल रहा है, तो इस प्रकार के जो पैटर्न बन रहे हैं उनसे जुड़े हुए बहुत सारे प्रश्न बन सकते हैं। जैसे अगर हम बात करें तो करंट में अपने देश में जो म्यांमार से रोहिंग्याओं का क्या हो रहा है, माइग्रेशन अपने देश में हो रहा है। और वहीं क्या है कि अगर साउथ अमेरिका में जाएंगे तो डेरियन गैप से बड़े स्तर से नॉर्थ अमेरिका में माइग्रेशन हो रहा है। तो इस तरह के क्या है कि बड़े स्तर के जो माइग्रेशन हो रहे हैं वो किन भौगोलिक क्षेत्रों से हो रहे हैं और कहां पर हो रहे हैं, तो इनसे जो पैटर्न बन रहा है, इनकी जो अवस्थितियां हैं, इनसे जुड़े प्रश्न आने की संभावना प्रबल है। और इसी के साथ क्या है कि जो ये माइग्रेशन हो रहे हैं इनके पीछे आखिर कारण क्या है, तो अलग अलग क्षेत्रों में अलग अलग कारण हो सकते हैं। जैसे अगर हम बात करें तो म्यांमार से जो रोहिंग्या माइग्रेट कर रहे हैं उनके पीछे कारण कुछ और है।
और साउथ अमेरिका से जो डेरियन गैप के रास्ते जो बड़े स्तर पे माइग्रेशन हो रहा है उसका कारण कुछ और है। तो ये भी आपको ध्यान देना है कि कारण कौन से हैं और उसके इम्पैक्ट कौन से हैं, प्रभाव कौन से हैं। और इस प्रकार से क्या है कि ये सारे जो टॉपिक्स हैं ये क्या है कि आपके डेमोग्राफी से जुड़े हुए हैं, यानी जो जनसंख्या भूगोल है, जनसांख्यिकी है, उनसे जुड़े हुए टॉपिक हैं। अगर मूल रूप से देखेंगे तो इस खंड से पांच से छह प्रश्न विगत वर्षों में पूछे गए हैं। ये सारे क्या है, एक दूसरे से जुड़े हुए हैं। और इसके बाद क्या है कि एक और टॉपिक है जो है प्रजाति एवं जनजाति, ये आपके लिए बहुत ही महत्वपूर्ण है। आप देखेंगे कि इस एक छोटे टॉपिक से ही क्या है कि विगत वर्षों में छह प्रश्न पूछ लिए गए हैं। तो क्या है कि भारत में भी जो विभिन्न प्रकार के ट्राइब्स हैं और जो चर्चाओं में बने हुए, जैसे उनकी कैटेगरी क्या है कि अगर चेंज हुई है उस कारण से वो मुद्दा बना हुआ है, या फिर बहुत सारे ऐसे ट्राइब्स हैं जिनके सामने कुछ प्रमुख समस्याएं उत्पन्न हुई है, या किसी खास कारण से अगर वो न्यूज में बने हुए हैं तो उनसे जुड़े हुए प्रश्न आपसे पूछ लिए जाते हैं। ऐसे ही क्या है कि वैश्विक स्तर पे कोई जनजाति है जो किसी अपनी विशेषता के कारण सुर्खियों में बनी हुई है, चर्चाओं में बनी हुई है, तो उससे जुड़े हुए जो लोकेशन है, उसकी जो अपनी विशेषताएं हैं, उनसे जुड़े हुए प्रश्न आपके पूछ लिए जाते हैं। तो इस आधार पर आपको भारत एवं विश्व के जो प्रमुख ट्राइब्स हैं उनकी जो विशेषताएं हैं, उनके जो भौगोलिक क्षेत्र हैं, उनका जो रहन सहन है, उनका जो पहनावा है, यानी कहने का मतलब क्या है कि उनकी जो सारी विशेषताएं हैं उनको संक्षिप्त रूप से आपको रिकॉल करना है। तो यहां से प्रश्न बनते हैं। तो ये हमने देख लिया कि इस खंड से जो महत्वपूर्ण टॉपिक्स थे जहां से प्रश्न बन सकते हैं। अब उनमें क्या है कि जो उनके सब टॉपिक्स हैं उनको संक्षिप्त रूप से हम देख लेते हैं। जैसे अगर पहला टॉपिक की बात करें भौगोलिक विशेषताएं और उनके स्थान, तो इसमें क्या है कि जितने भी प्रमुख भौगोलिक अगर प्लेसेस हैं तो वो आपको जानने। जैसे अगर भारत के संदर्भ में देखें तो भारत के जो पर्वतीय क्षेत्र है, जो मैदानी क्षेत्र हैं, जो पठारी क्षेत्र हैं, जो द्वीपीय क्षेत्र है, इस तरह के जो विभिन्न क्षेत्र हैं उनके बारे में आपको प्रॉपर स्तर पे नॉलेज होना चाहिए और उनकी विशेषताएं क्या है, वो कब बने हैं और वर्तमान में उनकी क्या स्थिति है, ऐसे प्रश्न आपसे पूछ लिए जाते हैं। दूसरा जो टॉपिक था कि विश्व भर के मुख्य प्राकृतिक संसाधन और उनका वितरण, तो देखिए ये आपके लिए महत्वपूर्ण है। जैसे अगर भारत के संदर्भ में देखें तो क्या है कि जो भौगोलिक विशेषताएं हैं और जो उनके स्थान है वो अति महत्वपूर्ण है और यहां से क्या है कि लगभग 34 प्रश्न पूछे गए थे। ठीक ऐसे ही क्या है कि आपको वर्ल्ड लेवल पे भी क्या करना है कि जितने भी प्रमुख भौगोलिक क्षेत्र हैं उनका बेसिक या कह सकते हैं कि संक्षिप्त परिचय आपको आना चाहिए, उनकी विशेषताएं क्या है और उनसे जुड़े हुए जो विभिन्न भौगोलिक अवस्थितियां हैं वो अगर आप जानेंगे तो फिर क्या है कि वहीं पर आप प्राकृतिक संसाधनों के जो वितरण है, जो डिस्ट्रीब्यूशन है, उनको आप समझ पाएंगे। तो यही आपको भारत में करना है कि भारत में प्रमुख कौन से ऐसे प्राकृतिक क्षेत्र हैं जो संसाधनों के दृष्टिकोण से महत्वपूर्ण है, और ऐसे ही क्या करना है कि विश्व के संदर्भ में भी आपको देखना है। और इसमें भी क्या है कि अगर हम विश्व में बात करें तो जो दक्षिण एशिया है और जो भारतीय उपमहाद्वीप है, यहाँ पर क्या है कि विशेष तौर पे आपको फोकस करना है, क्योंकि ये सिलेबस में मेंशन किया गया है कि यहाँ से आपके प्रश्न पूछे जा सकते हैं। तो ये आपको ध्यान देना है। ये दो टॉपिक जो है, पहला भौगोलिक विशेषताएं और उनके स्थान, और इसमें भी क्या है कि मूल रूप से जैसे हमने बताया जो विभिन्न क्षेत्र हैं वहां पर सीमित स्तर पे अगर आप देखें तो वहां की भू आकृतिक संरचना, वहां अगर हम बात करें कि किस प्रकार की जलवायु है, वहां अपवाह क्षेत्र कैसे है, वहां के विभिन्न जो विशेषताएं हो सकती हैं, चाहे वो आर्थिक हो, सामाजिक हो, सांस्कृतिक हो, भौगोलिक हो, जनसांख्यिकी हो, ये सारी विशेषताएं आपको देखना है। तो ये महत्वपूर्ण टॉपिक है। इसी के साथ अगर हम आए तो जो दूसरा टॉपिक है इसमें क्या है कि भारत में जो प्रमुख जो मिनरल्स बेल्ट है, यानी जो खनिज पट्टियां है, वो आपको ध्यान देना है कि आखिर भारत में ये कहाँ पर अवस्थित है, ये किस खनिज के लिए फेमस है, और उसमें भी क्या है कि वो धात्विक खनिज पेटियां हैं या अधात्विक खनिज पेटियां हैं, तो इनसे जुड़े हुए प्रश्न पूछे जाते हैं। और भारत में अगर हम संसाधनों की बात करें तो इसमें क्या है कि मूल रूप से जो अधात्विक खनिज संसाधन है और जो कोयला है, इनके वितरण को आपको मूल रूप से ध्यान देना है। और फिर क्या है कि जो खनिज तेल है, जो गैस है, इनके अगर लेटेस्ट कहीं पर कह सकते हैं कि सोर्स प्राप्त हुए हैं तो वो आपको ध्यान देना है। जैसे अगर कश्मीर की बात करें तो वहां पे प्राकृतिक गैस के बारे में खोज हुई है, तो ऐसे जो लोकेशन होते हैं उनको आप क्या करिए, संक्षिप्त रूप से इनके जो आंकड़े हैं उनको नोट डाउन कर ले। इसी के साथ क्या है कि जो जल विद्युत ऊर्जा उत्पादन के प्रमुख केंद्र हैं उनको भी आप संक्षिप्त रूप से देख लेगी। और इसके बाद जो अगला टॉपिक है वो है विश्व और भारत सहित विभिन्न भागों के जो विभिन्न सेक्टर्स हैं, प्राइमरी, सेकेंडरी, टर्सरी, इनमें क्या है कि जो उद्योग स्थापित हो रहे हैं उनके स्थापित होने के पीछे जो प्रमुख जिम्मेदार कारक हैं उनके बारे में आपको बताना है या पढ़ना है। और इसी के साथ अगर हम विश्व एवं भारत के जो प्रमुख उद्योग हैं जिसके कारण से वो चर्चाओं में बने हुए होते हैं, यानी वैश्विक स्तर पे विभिन्न जो औद्योगिक क्षेत्र हैं उनके बारे में संक्षिप्त रूप से आपको आना चाहिए। इसमें भी क्या है कि मूल रूप से जो भारी उद्योग हैं, जैसे लौह इस्पात उद्योग है तो इसके बारे में एल्युमिनियम है, या इसी के साथ जो अन्य उद्योग हैं इनके स्थानीकरण को प्रभावित करने वाले जो मूलभूत कारक हैं उनको आपको नोट डाउन करना है और ये देख लेना है कि विश्व में विभिन्न जो उद्योग स्थापित हुए हैं वो कौन से हैं, किस कारण से हुए हैं और वर्तमान में उनकी स्थिति क्या है, तो ये हम देख लेंगे। इसी के साथ क्या है कि जो एग्रीकल्चर है, इस ये आपके लिए बहुत ही महत्वपूर्ण है, क्योंकि यहाँ से क्या है कि जो बीज, खाद, जो विभिन्न उर्वरक के प्रकार हैं जैसे रासायनिक या कहें जैव उर्वरक, कीटनाशक और संपोषणी किसी जो टॉपिक है, यहाँ से प्रश्न लगातार पूछे जा रहे हैं। और इसमें भी क्या है कि एक दो जो इसके सब टॉपिक्स हैं, जैसे विश्व में जो विभिन्न कृषि प्रदेश हैं, एग्रीकल्चर जो रीजन है, यहाँ से भी प्रश्न बनते हैं। जो विभिन्न प्रकार के प्रमुख फसलें हैं उनके प्रकार कौन से हैं, उनके वितरण कौन से हैं और उनकी विशेषताएं कौन सी हैं, इसके बारे में भी आपसे प्रश्न पूछ लिए जाते हैं। तो ये क्या है कि ये वाला जो खंड है, क्योंकि आप देखेंगे कि यहाँ से लगभग उनतालीस प्रश्न पूछे गए, 39, तो इस कारण से ये महत्वपूर्ण है। और इसके बाद जो ट्रांसपोर्ट सेक्शन है ये भी आपके लिए महत्वपूर्ण है। इसमें क्या करना है कि जो ट्रांसपोर्ट के अलग-अलग प्रकार हैं उनके बारे में आपको देख लेना है। उनमें अगर अपने देश में कोई प्रगति हो रही है, कोई योजना बन रही है या इस तरह का कोई विकास आधारित कोई कार्य हो रहा है तो वो आपको ध्यान देना है। और उसमें भी क्या है कि जैसे अगर हम बात करें कि जो सीमित स्तर पे अपने देश में जैसे अंतःस्थलीय जलमार्ग परिवहन है या कोई बंदरगाह निर्मित हो रहा है, डेवलप हो रहा है, उससे संबंधित अगर कोई विवाद है, जैसे केरल में एक बंदरगाह बन रहा है उसके संदर्भ में काफी दिनों से विवाद चल रहा है, तो ऐसे जो पोर्ट्स हैं उनके बारे में भी आपको जानना है। और जो महत्वपूर्ण पोर्ट्स हैं उनको ध्यान से देखना है, उनकी अवस्थिति क्या है और उनकी विशेषताएं क्या है, भारत के विकास में उनका रोल क्या है। तो इस तरह के बहुत सारे टॉपिक्स हो सकते हैं जो आपको क्या करना है कि करंट आधारित डेटा से अपडेट करना है। इसके बाद क्या है कि जो जनसंख्या भूगोल से संबंधित टॉपिक है, जिनमें अगर हम बात करें तो जन्म दर है, मृत्यु दर है, जनसांख्यिकी जो विकास होता है उससे जुड़े हुए विभिन्न सब टॉपिक्स हैं। जैसे आपको ये देखना है कि विश्व जनसंख्या की वृद्धि या ग्रोथ कैसे हो रहा है और विश्व में जनसंख्या का जो डिस्ट्रीब्यूशन है वो किस प्रकार का है। जैसे अगर हमें जानना चाहिए कि जो डेटा है कि एशिया में जो पॉपुलेशन डिस्ट्रीब्यूशन है वो अन्य क्षेत्रों से कैसे अलग है, उसके पीछे कारण क्या है और उसके प्रभाव कौन से देखने को मिल रहे हैं। तो इससे जुड़े हुए मृत्यु दर, अशोधित मृत्यु दर क्या होती है, प्रवसन क्या होता है, जनसंख्या घनत्व क्या होता है, ये जो सब टॉपिक्स हैं या जो शब्दावलियां हैं इनको आप एक बार क्या करिए कि संक्षिप्त रूप से देख लीजिए कि इनका मीनिंग क्या होता है। तो ये हो गए। इसी के साथ जो इसके अन्य टॉपिक हैं जैसे साक्षरता है, लिंगानुपात है, तो इनसे जुड़े हुए जो विभिन्न आंकड़े हैं उनको आप अपडेट कर लीजिए। जैसे अगर हम बात करें, चूंकि क्या है कि 2023 में क्या होना चाहिए कि नया सेंसस आना चाहिए, लेकिन वो आ नहीं पाया। इस कारण से इस वर्ष संभावना है कि सेंसस से जुड़े हुए जो प्रश्न हैं वो चूंकि लंबा गैप हो चुका है, लगभग कह सकते हैं कि 10 वर्षों के अंतराल पे सेंसस बनता है, लेकिन ये बन नहीं पाया है, तो इस वर्ष आने की संभावना प्रबल है। और इसी के साथ क्या है कि अगर हम बात करें तो जो आयु संगठन है इससे जुड़े हुए भी प्रश्न आपसे पूछ सकते हैं, और जो जनसंख्या के वितरण है इसको जो प्रभावित करने वाले विभिन्न कारक होते हैं और जो प्रवासन के कारण होते हैं, तो ये भी आपको देख लेना है। जैसे पहले ही हमने बताया कि इससे जुड़े हुए विभिन्न प्रश्न आपसे पूछ लिए जाते हैं कि आखिर प्रवासन के पीछे कारण क्या है, और अगर इस तरह का माइग्रेशन हो रहा है तो उसके इम्पैक्ट क्या होंगे। और फिर क्या है कि जो अंतिम टॉपिक है वो क्या है कि प्रजाति एवं जनजाति। मैंने बोला ये छोटा टॉपिक है लेकिन आपके लिए बहुत ही महत्वपूर्ण है। तो इसमें क्या है कि विश्व एवं भारत की जो प्रमुख प्रजाति, भाषिक और जो नृजाति विविधताएं हैं, ये आपको ध्यान से देखना है क्योंकि इससे जुड़े हुए लगातार प्रश्न पूछे जा रहे हैं। तो इसमें क्या करना है कि विश्व में जो अलग-अलग भौगोलिक क्षेत्र है वहां पर वास करने वाली जो जनसंख्या है उसकी अपनी विशेषताएं क्या है, और उसमें भी मूल रूप से अगर वहां पर कोई ट्राइब्स है तो उसकी अपनी विशेषताएं क्या है, यानी कि यहाँ की जो भी प्रजाति विविधता है, प्रजाति विशेषताएं हैं, उनकी भाषा क्या है वो, और उसी से संबंधित जो उनकी नृजाति विविधताएं हैं, इनसे जुड़े हुए प्रश्न आपके पूछे जा सकते हैं। तो इस तरह से क्या है कि हमने देख लिया कि भौतिक भूगोल यानी कि जो जलवायु विज्ञान, भूआकृति विज्ञान और समुद्र विज्ञान है, और इसी के साथ अगर हम बात करें कि जो आर्थिक एवं सामाजिक भूगोल है, जहां से महत्वपूर्ण प्रश्न आपसे पूछे जा सकते हैं, उनके कौन से प्रमुख टॉपिक है या महत्वपूर्ण टॉपिक है या उनके सब टॉपिक्स हैं जहां से आपके प्रश्न पूछे जाने की संभावना है, उनकी हमने चर्चा कर ली। और आशा करते हैं कि अगर आप इन टॉपिकों को अच्छे से रिवाइज कर लेंगे तो आगामी जो 16 जून को प्रस्तावित परीक्षा है उसमें आपके सार्थक परिणाम प्राप्त होंगे। तो इसके अगले एपिसोड में हम इससे जुड़े हुए जो पर्यावरण और जो करंट खंड है उनके कौन से टॉपिक आपके लिए महत्वपूर्ण होंगे उनकी भी चर्चा करेंगे। लेकिन आज के इस एपिसोड में इतना ही। तो आप हमारे साथ बने रहें, इसके लिए धन्यवाद।